So once again welcome back to the class of polynomials. आज हम जो हमने पिछली बार देखा कि किस तरह से रिलेशन है इनके बीच में, जो ये कोफिशिएंट्स हमारे पास है quadratic polynomial के और इनके ज़ीरोज़ हैं, इनके बीच में क्या रिलेशन है, ये हमने पिछले वीडियो में देखा था। तो इनके बीच का ये जो रिलेशनशिप है ये कैसे हमने क्रिएट किया, किस तरह से ये डिराइव होता है, इसको भी आज थोड़ा हम समझ लेते हैं। देखिए, जब भी हमारे पास ज़ीरोज़ अवेलेबल होते हैं, इसका मतलब हम इनके थ्रू फैक्टर्स, फैक्टर थ्योरम के थ्रू हम फैक्टर्स निकाल सकते हैं, ठीक है। ज़ीरोज़ के माध्यम से हम फैक्टर निकालते हैं। फैक्टर थ्योरम अगर आप एल्गोरिदम देखते हैं, अगर आपके पास डिवीजन एल्गोरिदम का नॉलेज है तो इन that case हम with the help of factor theorem हम क्या निकालते हैं, फैक्टर थ्योरम के अकॉर्डिंग हम फैक्टर्स निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे अगर ये पॉलिनॉमियल हमारे पास जो गिवन पॉलिनॉमियल है, इसके फैक्टर्स हमें क्या मिल जाएंगे, x minus alpha and x minus beta, ठीक है। अब ये जो x minus alpha and x minus beta है, इसको हम आ, किस तरह से शो कर सकते हैं according to factor theorem. F x will be equal to f x हमारा ये polynomial गिवन polynomial है, ठीक है। तो इसको हम शो कर सकते हैं के x minus alpha x minus beta. यहाँ पे के हमने एक एज अ कांस्टेंट कंसिडर किया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे एफ एक्स की वैल्यू हमने रख दी, जो जो एफ एक्स हमारे पास गिवन है, जो polynomial गिवन है, हमारे पास क्या गिवन polynomial है, a x square plus b x plus c, जो कि एक quadratic polynomial है, ठीक है। तो इसको हमने यहाँ एल एच एस में रख दिया, ठीक। अब आर एच एस में हमने क्या किया, इस ब्रैकेट को ओपन कर लिया, ओके, के को हमने बाहर रखा और इस ब्रैकेट को ओपन किया है हमने। तो हमने जब ओपन किया तो हमें कुछ इस तरह का फॉर्मेट मिलता है, x square minus alpha plus beta inside the bracket and then x and then plus alpha into beta हमने कर दिया, ठीक है। ये आफ्टर इसको हम जब ओपन करते हैं ब्रैकेट को तो हमें ये फाइनली मिलता है, ठीक है। ये एक, एक आपका आइडेंटिटी भी है, अगर आप उस आइडेंटिटी को याद हो तो आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। अब ये जो हमारा मिलता है after opening of the bracket, आप इसको इससे प्रोडक्ट करा दीजिए और देखिए क्या मिलता है। अब आपको मिलेगा यहाँ एल एच एस में कोई चेंजेस नहीं है और यहाँ पे आपको ये ओपन करने पर ब्रैकेट आपको मिल जा रहा है k x square minus k alpha plus beta x plus k alpha and beta, correct. ये आपको पूरा एक एक्सप्रेशन मिल जा रहा है, पूरा एक इक्वेशन मिल जा रहा है इस फॉर्म में, ओके। अब हम क्या करेंगे, हम इनको कंपेयर कराएंगे, यानी जो एक्स स्क्वायर एक्स और कांस्टेंट टर्म्स हैं इनको कंपेयर कराएंगे इस साइड के एक्स स्क्वायर एक्स और कांस्टेंट टर्म से, ठीक है। अब देखते हैं कि इनकी क्या वैल्यूज हमें निकल के आती है हमारे पास। तो जब हमने कंपेयर किया L H S and R H S को, यहाँ पे दोनों दोनों साइड के कोफिशिएंट्स को हम कंपेयर करा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि वेरिएबल्स क्या है हमारे पास, एक्स स्क्वायर है, एक्स है और कांस्टेंट टर्म है। यहाँ पे यहाँ पे वेरिएबल एक्स स्क्वायर एक्स और यहाँ भी कांस्टेंट टर्म है, ठीक है। तो हमने इनके कोफिशिएंट्स को क्या कराना है, कंपेयर कराना है, ठीक है।
अब a will be equal to what, यहाँ पे a है, a यहाँ एक्स स्क्वायर के आगे क्या है, a है, coefficient as a coefficient a है, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर के आगे एज अ कोफिशिएंट क्या है, k है, ठीक है। तो हमने a को जब कंपेयर किया तो हमें मिल गया a is equal to k, right. ये a इसके इक्वल है, करेक्ट। अब ये b यहाँ पे x के सामने क्या है, x का कोफिशिएंट b है, और यहाँ पे x का कोफिशिएंट आपका यहाँ से पूरा यहाँ तक का वैल्यू है, यानी माइनस के अल्फा प्लस बीटा, है ना, ठीक है। तो ये सेकेंड इक्वेशन हमें मिल जा रहा है। और थर्ड में आप देखेंगे कि ये जो कांस्टेंट टर्म सी है लेफ्ट हैंड साइड में, एल एच एस में आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में कांस्टेंट टर्म सी है, ये कंपेयर करते हैं इस साइड आर एच एस से, तो आपको मिल जा रहा है के अल्फा बीटा के इक्वल, यानी c will be equal to k alpha beta, ठीक है। अब क्या किया हमने, अब इस ए की वैल्यू को हम इसमें रखेंगे। फ्रॉम वन एंड टू आपको क्या मिल रहा है, इस ए की वैल्यू को हमने क्या किया, इस सेकेंड इक्वेशन में रखा। तो ए की वैल्यू, एक ए की वैल्यू हमने, मतलब यहाँ पे ए की वैल्यू, सॉरी के की वैल्यू को हमने रखा, तो के की वैल्यू को हमने यहाँ पे, यहाँ k is equal to a है, तो हमने बी इज इक्वल टू, और यहाँ पे के की जगह हमने क्या कर दिया, ए लिख दिया। ओके, अब ए, क्योंकि हमें तो कोफिशिएंट और जीरोस के बीच का डिफरेंस, सॉरी रिलेशन देखना है, तो यहाँ हमने ए रख दिया, के की जगह हम क्या लिख सकते हैं, ए लिख सकते हैं, तो ए रख दिया। Okay, then it will be equal to what, b will be equal to minus a alpha plus beta. अब इसको हम फर्दर सॉल्व करते हैं तो अल्फा प्लस बीटा एक तरफ रखते हैं और ये ए को इधर ले आते हैं, तो b will, it will be what equal to, it will be alpha plus beta will be equal to b upon minus a, और स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे तो माइनस बी अपॉन ए, ठीक है, माइनस ऊपर कर दिया है हमने, तो माइनस बी अपॉन ए ये स्टैंडर्ड फॉर्म हो गया। तो अल्फा प्लस बीटा का रिलेशन हमें मिल जाता है, सम ऑफ जो जीरोज हैं इनका रिलेशन हमें हमें क्या मिल जा रहा है, माइनस बी अपॉन ए, यानी coefficient of minus of coefficient of x divided by coefficient of x square, ठीक है। तो ये तो पहला इक्वेशन हमें मिल जा रहा है जो हमने पहला रिलेशन देखा था लास्ट वाले वीडियो में। अब यहाँ पे हम दूसरा जब लेके चलते हैं, इस वाले इक्वेशन को लेते हैं, तो यहाँ पे again we are going to put a in place of k, ठीक है। जो ये कांस्टेंट है यहाँ पे हम क्या लिखने वाले हैं, ए लिखने वाले हैं, because हमने ऑलरेडी ए को इक्वल दिखा दिया है के के, ठीक है। ऑन कंपैरिजन हमें के ए के बराबर मिल गया है, तो हमने के की जगह क्या रख दिया, ए रखा। तो we are getting c equals to a alpha beta, ठीक है। जैसे ही हमने c equal to a alpha beta रखा तो हमें अल्फा बीटा का जो फॉर्मेट मिल रहा है, जो ये प्रोडक्ट फॉर्म मिल रहा है, इसको हमने एक तरफ कर लिया, इस साइड रख लिया, बाकी ए को इधर लाते हैं तो सी अपॉन ए के फॉर्म में हमें मिल गया, यानी alpha beta will be equal to c upon a, isn't it. तो ये प्रोडक्ट ऑफ जीरोज हमें क्या दे रहा है, product of zeros are equal to is equal to constant term, right, constant term upon the coefficient of x square, ठीक है। मुझे लगता है अब आप समझ गए होंगे। यहाँ पे बल्कि हमने ये लिख भी दिया है कि alpha plus beta is equal to what, alpha plus beta is equal to minus b upon a, जिससे हमें क्या समझ में आ रहा है कि sum of zeros finally will be equal to minus of coefficient of x divided by coefficient of x square, ठीक है।
और अल्फ़ा एंड बीटा का जब प्रोडक्ट कर रहे हैं, यानी alpha into beta will be equal to c upon a, इसका मतलब हुआ कि product of zeros will be equal to constant term upon coefficient of x square. तो ये दो रिलेशंस बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशंस है और इसी तरह से हम जो polynomial इन थर्ड डिग्री हम जो पढ़ेंगे तो उसका भी हम देखेंगे। Though it is the actually it is not to be checked और it is not to be it is not in the syllabus, but हम उसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लेंगे क्योंकि उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं आपके जो आपका जो एन सी ई आर टी का बुक है उसमें दिए हुए हैं, तो वो भी थोड़ा हम सीख लेंगे इन कमिंग वीडियोज़, वो भी देखने को मिलेगा। ठीक है, तो कीप वॉचिंग। आपको लगता है कि कुछ भी आपको हेल्प मिल पा रही है तो ज़रूर से चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस हिट कर ले और शेयर ज़रूर करें ताकि और लोगों को भी कुछ हेल्प मिल सके। इससे आपके भी फंडामेंटल्स क्लियर हो रहे हैं, मैं तो अपने करने में लगी ही हुई हूँ। Thank you so much.